थीरे थीरे उसका चेहरा दिखाई दे रहा है अप समझ में आया सिकंदर की विधी कंप्लीट क्यों नहीं हुई थी तो तुमने सिकंदर को धोका दिया है मुझे सब पता चल जाता है अर्मान ने दिया सिकंदर को धोका अर्मान का सच आया सिकंदर के सामने कल स्टीवी शो तेरे इश्क में घायल के अपकमिंग अपिसोड में हम सब देखेंगे सिकंदर ये जानना चाहता है कि सिकंदर श्राप मुक्त क्यों नहीं हुआ विधी कंपलीट होने के बावजूद भी सिकंदर अभी भी श्राप पित है इसे बीच वीर और इश्रा मिलकर अर्मान को किड्नाप कर लेते हैं और किड्नापर के बारे में कुछ भी बताने से अर्मान इंकार कर देता है अब योगिनी की मदद से सिकंदर ये जानना चाहता है कि आखिर कौन था जिसने अर्मान को किड्नाप किया योगिनी अर्मान के मेमरी से फेस को देखने की कोशश करती है और फेस देखने के बाद योगिनी बोलती है कि ये तो काव्य की हमशकल है योगिनी सिकंदर और अर्मान से बोलती है कि अगर ईशा जिन्दा है तो विधी कम्प्लीट कैसे हो सकता है विधी कम्प्लीट करने के लिए ईशा का मनना जरूरी है योगिनी अर्मान से बोलती है कि यानि कि तुमने सिकंदर को धोखा दिया विधी पूरी नहीं हुई सिकंदर पीछे से आता है और वो बोलता है कि मुझे इन सब के बारे में पहले से ही मालूम है अब देखना इंट्रेस्टिंग होने वाला है कि क्या सिकंदर से इशा को बचा पाएगा अर्मान आपको क्या कुछ कहना है इस पूरी अपडेट को लेकर आप अपना उपनेर हमें कॉमेंट के जरीए जरूर बताइए और साथ ही टेलेविजन से जुड़ी सभी लेकर अपडेट के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले